हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल Swype में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप घर पर बैठे अपने मोबाइल से मात्र पाँच मिनट में AIRTEL Payment Bank में अपना सेविंग अकाउंट ओपन कैसे कर सकते हैं। अगर आप भी सोच रहे हैं एयरटेल बैंक में अपना सेविंग अकाउंट ओपन करने की, तो बने रहिए वीडियो के एंड तक, क्योंकि यहां पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप वो पूरी प्रोसेस समझाने वाला हूं। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे और आपके लिए हेल्पफुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को Subscribe कर देना, ताकि आपको आने वाली हर अपडेट मिलती रहे। तो चलते हैं वीडियो की ओर। इसमें देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जाना है और वहां पर आपको सर्च करना है एयरटेल thanks app. ठीक है दोस्तों, यहां से ये ऐप आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद यहां पर आपको इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद देखिए आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस है वो ओपन हो जाता है। ठीक है दोस्तों, अब यहां पर देखिए मोबाइल नंबर, ठीक है दोस्तों, इंटर योर मोबाइल नंबर, यहां पर आपको अपने मोबाइल नंबर डाल देने हैं। ठीक है दोस्तों, यहां पर देखिए आपको तीन चीजों का ध्यान रखना है। ठीक है दोस्तों, फर्स्ट तो ये आप जो भी मोबाइल नंबर डाल रहे हो वो किसी भी सिम कार्ड के हो, एयरटेल हो, जियो हो, वोडाफोन, आइडिया, ठीक है दोस्तों, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। सेकंड चीज, अब आपका जो सेविंग अकाउंट बनने वाला है Airtel Payment Bank में, वही आपके अकाउंट नंबर होंगे जो अभी आप मोबाइल नंबर डाल रहे हो। थर्ड चीज है, आप जो भी मोबाइल नंबर डाल रहे हो वो आपके आधार कार्ड से रजिस्टर्ड होने चाहिए। ठीक है दोस्तों, इसके बाद देखिए आपको क्या करना है, यहां पर अपने मोबाइल नंबर डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सेंड ओटीपी, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहां पर आपके मोबाइल नंबर एक ओटीपी आएंगे, वो ऑटोमेटिकली यहां पर जनरेट हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, इसके बाद देखिए आ रहा है welcome on board, यहां पर आपको अपना नाम है वो लिख देना है। इसके बाद आपको नीचे से नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर allow Airtel to make and manage phone calls, ठीक है दोस्तों, यहाँ पर एयरटेल ऐप के द्वारा आपको कुछ परमिशन है अलाउ करने के लिए बोलेगा, आपको यहाँ से अलाउ कर देनी है। इसके बाद देखिए आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस है ओपन हो जाता है। अब देखिए यहाँ पर आपको नीचे आना है, नीचे यहाँ पर दे रखा है लिंक बैंक अकाउंट। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर देखिए ये आपका एयरटेल thanks app है, ये डाउनलोड हो चुका है। और यहाँ पर अगर आप कोई दूसरा बैंक, जैसे कोई Punjab National Bank या फिर SBI या बैंक ऑफ बड़ौदा, कोई भी दूसरा बैंक अगर इस ऐप में लिंक करना चाहते हैं तो यहाँ से कर देना, वरना यहाँ से आपको स्किप कर देना। तो हम तो यहाँ पर Airtel Payment Bank में अपना सेविंग अकाउंट ओपन कर रहे हैं, तो इसके लिए यहाँ से हमको स्किप वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहां से क्या करना है दोस्तों, Airtel Payment Bank में अपना अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहले यहां पर वॉलेट क्रिएट करना होगा। ठीक है दोस्तों, और वॉलेट क्रिएट करने के लिए नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा मैनेज का, इस पर आपको क्लिक करना है और इस पर क्लिक करते ही ऊपर ऑप्शन आ जाएगा गेट वॉलेट। ठीक है दोस्तों, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहां पर क्लिक करने के बाद देखिए एक ऐसा इंटरफेस है यहां पर ओपन हो जाता है। ठीक है दोस्तों, यहां पर आपको क्या करना है, फर्स्ट नेम लिख देना है, फिर लास्ट नेम लिख देना है और यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आपको लगा देनी है। इसके जस्ट नीचे ईमेल आईडी आपकी लगा देनी है, पिन कोड अपने आप ही जनरेट होकर आ जाएंगे। ठीक है दोस्तों, और नीचे यहाँ पर आपको आना है और नीचे यहाँ पर दे रखा है सिलेक्ट आईडी प्रूफ, यानी यहाँ पर इसको क्लिक करना है और आईडी प्रूफ में आप आधार कार्ड लगा सकते हैं, वोटर आईडी लगा सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस लगा सकते हैं, पैन कार्ड लगा सकते हैं। इसके अलावा आपके पास अगर पासपोर्ट है तो आप पासपोर्ट लगा सकते हैं। एक कोई भी एक आपको आईडी लगा देनी है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन दिखाई देगा कंटिन्यू, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस है वो ओपन हो जाता है। यहाँ पर लिखा हुआ है क्रिएट एम पिन, यहाँ पर आपको चार अंकों का कोई भी पिन है वो जनरेट कर देना है। यहाँ पर मैं लगा देता हूँ वन टू थ्री फोर। ठीक है दोस्तों, आप कोई भी यहाँ पर लगा सकते हैं और इसके बाद आपको कंफर्म करने के लिए फिर वही पिन लगा देना है। इसके बाद नीचे यहाँ पर देखिए डन का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देखिए please enter the OTP send to, अब आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएंगे, वो ओटीपी यहाँ पर आपको लगा देने हैं। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों लिखा हुआ आ रहा है कॉन्ग्रेचुलेशन रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल। यहाँ पर तो अपना जो वॉलेट है वो क्रिएट हो चुका है। ठीक है दोस्तों, और वॉलेट की जो लिमिट है वो नौ हज़ार तक है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ से आपको क्या करना है, जो अकाउंट है वो ओपन करना है। तो अकाउंट ओपन करने के लिए डायरेक्टली वापस आपको मेन्यू में आ जाना है। ठीक है दोस्तों, एक बार मेन्यू में आने के बाद देखिए यहाँ से आप नीचे देख भी सकते हैं। यहाँ पर देखिए यहाँ से अब आप अगर आप ओनली वॉलेट ही क्रिएट करते हैं तो यहाँ से आप रिचार्ज कर सकते हैं, कोई भी बिल पे कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा दिल्ली मेट्रो का रिचार्ज कर सकते हैं, ये कुछ यहाँ पर ट्रेन टिकट्स है ये कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए आपको क्या करना है, सेविंग अकाउंट ओपन करना है। तो इसके लिए बैंक चलते हैं और वापस मेन्यू में आ जाते हैं और यहाँ पर देखिए अब आपको क्या करना है, ऊपर राइट साइड में आपको एक प्रोफाइल पिक्चर दिखाई दे रही है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर अब आपके सामने कुछ ऑप्शंस आ रहे हैं। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा बैंक प्रोफाइल का। ठीक है दोस्तों, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर देखिए आपके सामने जो नया पेज ओपन होने वाला है वह इस प्रकार होगा। अब यहाँ पर देखिए आपके सामने नीचे ऑप्शन आ रहा है पे लोन्स डेबिट कार्ड और इसके जस्ट पास में लिखा हुआ है अपग्रेड अकाउंट। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ से आपको अपग्रेड अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको क्या करना है, नीचे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा गेट स्टार्टेड। ठीक है दोस्तों, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए सबसे पहले आपको डॉक्यूमेंट यहाँ पर लगा देने हैं और डॉक्यूमेंट में आपको यहाँ पर एक तो आधार नंबर लगाने हैं और एक आपके पैन कार्ड है उसके नंबर लगा देने हैं। इसके बाद देखिए नीचे आपको एक चेक बॉक्स दिखाई देगा, इस पर आपको टिक कर देना है और नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। यहां पर देखिए इंटर आधार ओटीपी, यहां पर आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएंगे, वो ओटीपी यहां पर आपको लगा देने हैं। ठीक है दोस्तों, ओटीपी यहां पर लगाने के बाद देखिए आधार डिटेल्स, अपने जो आधार में जो भी डिटेल्स है वो सब कुछ यहां पर आ जाएगी। यहां पर देखिए name, gender, date of birth, address वगैरह सब कुछ यहां पर आ गया है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर अपन को क्या करना है, नीचे योर डिटेल्स, कुछ डिटेल्स है वो फिलअप करनी है। यहाँ पर देखिए फादर्स नेम, मदर्स नेम, ठीक है दोस्तों, सिलेक्ट योर मैरिटल स्टेटस, यहाँ से आपको मैरिज या अनमेरिज है वो यहाँ पर आपको कर लेना है, ठीक है दोस्तों। और फिर नीचे आपको एक ईमेल आईडी है वो लगा देनी है। फिर नीचे आपको सिलेक्शन प्रोफेशन वो यहाँ पर आपको लगा देनी है। यहाँ पर देखिए मैं स्टूडेंट लगा देता हूँ, ठीक है दोस्तों। फिर है सिलेक्ट एनुअल इनकम, आपकी पर ईयर इनकम कितनी है, ठीक है दोस्तों, वो यहाँ पर आपको लगा देनी है। इसके जस्ट नीचे आपको आना है और यहाँ पर देखिए आपको एड्रेस फिलअप करना है, ठीक है दोस्तों। एड्रेस में ये दे रखा है एड्रेस सेम है नहीं आधार, अगर आप सेम आधार वाला एड्रेस लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको येस कर देना है, ठीक है दोस्तों। और अगर आप दूसरा एड्रेस चूज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको देखिए नो वाला एड्रेस है, इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ से मैं आधार वाला ही ले लेता हूँ, तो यहाँ पर येस कर देता हूँ। इसके जस्ट नीचे देखिए आपको मिल जाएगा सबमिट का ऑप्शन, तो यहाँ से आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पर देखिए जो नेक्स्ट स्टेप आई है वो आई नॉमिनीज डिटेल्स। अगर आप नॉमिनीज बनना चाहते हैं तो यहाँ से देखिए आपको नॉमिनीज नेम भर देना है, फिर नॉमिनीज की डेट ऑफ बर्थ भर देनी है और फिर आपका और नॉमिनीज का रिलेशनशिप क्या है वो यहाँ पर आपको भर देना है। इसके जस्ट आपको नीचे आना है और नीचे दे रखा है नॉमिनीज एड्रेस। अगर आप अपना और नॉमिनीज का एड्रेस अगर सेम रखना चाहते हैं तो यहाँ से आपको येस कर देना है और अगर आप सेम नहीं है दूसरा है तो यहाँ से नो करके नीचे एड्रेस भर देना है। तो यहाँ से मैं सेम वाले पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है दोस्तों। और फिर नीचे देखिए सबमिट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है दोस्तों। इतनी जो प्रोसेस है अपनी पूरी हो चुकी है। अब लास्ट आ गई है केवाईसी पर, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है join our Airtel payment bank family with a quick video call, ठीक है दोस्तों। वीडियो कॉल आएगा अपने पास और अपनी जो केवाईसी है वो कंप्लीट हो जाएगी। यहाँ पर मैं आपके सामने अपनी जो केवाईसी है वो भी पूरी कंप्लीट करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पर देखिए इसमें सबसे पहले आपको कुछ दे रखा है इंस्ट्रक्शन, वो यहाँ पर आपको केयरफुली रीड कर लेने हैं। इसके बाद देखिए नीचे शेड्यूल नाउ पर क्लिक करना है आपको, ठीक है दोस्तों। इसके बाद देखिए अपने सामने एक नया इंटरफेस ओपन हो जाता है। यहाँ पर लिखा हुआ है hello we have a unavailable slot for the verification, press now when you are ready for the call, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर आपको नाउ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर लिखा हुआ है all over banking official are currently busy, please try again after some time. यहाँ पर लिखा हुआ है जो भी हमारे बैंक के कर्मचारी है वो अभी थोड़ा बिजी है, आप प्लीज थोड़ी देर बाद ट्राई करें, ठीक है दोस्तों। इस तरीके से आप अपनी जो वीडियो केवाईसी है वो भी कंप्लीट कर सकते हैं।